पूरी ही नहीं होगी। ये तो सिर्फ एक झलक है। भारत का सामर्थ्य कितना प्रभावी है। हमें देश की इन सफलताओं से, देश के लोगों की इन उपलब्धियों से प्रेरणा लेनी है, गर्व करना है, नए संकल्प लेने हैं। मैं एक बार फिर आप सबको 2024 की शुभकामनाएं देता हूं। मेरे परिवारजनों, हमने अभी भारत को लेकर हर तरफ जो आशा और उत्साह है, उसकी चर्चा की। ये आशा और उम्मीद बहुत अच्छी है। जब भारत विकसित होगा तो इसका सबसे अधिक लाभ युवाओं को ही होगा। लेकिन युवाओं को इसका लाभ तब और ज्यादा मिलेगा जब वो फिट होंगे। आजकल हम देखते हैं कि लाइफस्टाइल रिलेटेड डिसीज के बारे में कितनी बातें होती हैं। ये हम सभी के लिए, खासकर युवाओं के लिए ज्यादा चिंता की बात है। इस Mann Ki Baat के लिए मैंने आप सभी से फिट इंडिया से जुड़े इनपुट भेजने का आग्रह किया था। आप लोगों ने जो रिस्पांस दिया, उसने मुझे उत्साह से भर दिया है। नमो ऐप पर बड़ी संख्या में मुझे स्टार्टअप्स ने भी अपने सुझाव भेजे हैं। उन्होंने अपने कई तरह के अनूठे प्रयासों की चर्चा की है। साथियो, भारत के प्रयास से 2023 को इंटरनेशनल ईयर ओएफ मिलेट्स के रूप में मनाया गया। इससे इस क्षेत्र में काम करने वाले स्टार्टअप्स को बहुत सारे अवसर मिले। इनमें लखनऊ से शुरू हुए कीरोज फूड्स, प्रयागराज के ग्रैंडमा मिलेट्स और न्यूट्रास्यूटिकल रिच ऑर्गेनिक इंडिया जैसे कई स्टार्टअप शामिल हैं। अल्पिनो हेल्थ फूड्स, अबोरियल और कीरोज फूड से जुड़े युवा हेल्दी फूड के ऑप्शंस को लेकर नएनए इनोवेशन भी कर रहे हैं। बेंगलुरु के अनबॉक्स हेल्थ से जुड़े युवाओं ने ये भी बताया है कि कैसे वे लोगों को उनकी पसंदीदा डाइट चुनने में मदद कर रहे हैं। फिजिकल हेल्थ को लेकर दिलचस्पी जिस तरह से बढ़ रही है, उससे इस क्षेत्र से जुड़े कोचेस और ट्रेनर्स की डिमांड भी बढ़ रही है। जोगो टेक्नोलॉजीज जैसे स्टार्टअप्स इस मांग को पूरा करने में मदद कर रहे हैं। साथियो, आज फिजिकल हेल्थ और वेलबीइंग की चर्चा तो खूब होती है, लेकिन इससे जुड़ा एक और बड़ा पहलू है मेंटल हेल्थ का। मुझे यह जानकर बहुत खुशी हुई है कि मुंबई के इन्फीहील और योर दोस्त जैसे स्टार्टअप्स मेंटल हेल्थ और वेलबीइंग को इम्प्रूव करने के लिए काम कर रहे हैं। इतना ही नहीं, आज इसके लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल भी किया जा रहा है। साथियो, मैं यहाँ कुछ ही स्टार्टअप्स का नाम ले सकता हूँ, क्योंकि लिस्ट बहुत लंबी है। मैं आप सभी से आग्रह करूंगा कि फिट इंडिया के सपने को साकार करने की दिशा में इनोवेटिव हेल्थ केयर स्टार्टअप्स के बारे में मुझे जरूर लिखते रहें। मैं आपके साथ फिजिकल और मेंटल हेल्थ के बारे में बात करने वाले जानेमाने लोगों के अनुभव भी साझा करना चाहता हूँ। ये पहला मैसेज सदगुरु जग्गी वासुदेव जी का है। ये फिटनेस, विशेष रूप से फिटनेस ऑफ द माइंड यानी मानसिक स्वास्थ्य को लेकर।
പ്രധാനമന്ത്രിയുടെ Mann Ki Baat പുരോഗമിക്കുന്നു. രണ്ടായിരത്തി ഇരുപത്തിനാലിലേക്ക് രാജ്യം കടക്കുമ്പോൾ രണ്ടായിരത്തി ഇരുപത്തി മൂന്നിലെ നേട്ടങ്ങളടക്കം എണ്ണി പറഞ്ഞുകൊണ്ടാണ് പ്രധാനമന്ത്രിയുടെ Mann Ki Baat.
24 അഞ്ചിന്റെ വജ്രത്തിളക്കം.